गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? जय माता दी। चौथे नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज है कुष्मांडा देवी का नवरात्रा। कुष्मांडा देवी की बहुत बड़ी कहानी नहीं है, लेकिन इनके बारे में एक छोटी सी कहानी ये है कि इस सृष्टि का पालनहार करने वाली, इस सृष्टि की रचना करने वाली, इस सृष्टि को बनाने वाली कुष्मांडा है। सौर्य मंडल में इनका निवास है। अब सौर्य मंडल में यानी कि सूर्य के पास तो कोई और रह नहीं सकता। कहते हैं बहुत समय पहले जब पृथ्वी बनी, सृष्टि बनी, ये लोग बना, तो एक ऊर्जा का गोला बना। उस ऊर्जा के गोले को ही कुष्मांडा कहा जाता है। वही कुष्मांडा देवी थी जिन्होंने अपने अंगों से सरस्वती को, लक्ष्मी को, महाकाली को जन्म दिया। आज हम जब नवरात्रों की पूजा करते हैं तो तीन देवियों की पूजा करते हैं, महासरस्वती, महाकाली, महालक्ष्मी। और तीनों की हमें ज़रूरत है, शक्ति, धन, दौलत, पैसा और विद्या, राइट। और इन तीनों का जो उद्यापन करने वाली थी कुष्मांडा माता थी। आज आप अपने मन में कुष्मांडा माता का ध्यान ज़रूर धर धरें और माँ को ज़रूर याद करें, क्योंकि जिसने सृष्टि की रचना की हो वो आपको कितनी शक्ति दे सकती है ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। कलश की पूजा ज़रूर करें। और आज विनायक चतुर्थी भी है। विनायक चतुर्थी आज गणेश की पूजा की जाएगी, तो गणेश भगवान को मोदक लड्डू का भोग लगाएं। क्योंकि आज शुक्रवार भी है, आज महालक्ष्मी की पूजा भी ज़रूर करें। यूँ कहा जाए तो कुष्मांडा देवी का जब उदय हुआ, एक ऊर्जा जिसने अपने अंदर से महाकाली, महासरस्वती, महालक्ष्मी को अर्पण किया, मतलब निकाला, बनाया, उनका उदय किया। तो आप सोचिए, अगर आप सीधा कुष्मांडा माता का ध्यान कर लें, पूजा कर लें, उन्हें याद कर लें, उनको नमन कर लें, तो ऑटोमेटिकली आप सरस्वती, लक्ष्मी और काली की पूजा कर लेंगे, यानी कि शक्ति, धन, दौलत, पैसा, मान सम्मान, प्रतिष्ठा और नॉलेज सब आपको मिल जाएगी। आज के नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं और आपको भी शत शत कोटि कोटि प्रणाम। विनायक चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएं और खुश रहें आप, मस्त रहें, बिंदास रहें, आपके दिल की हर मनोकामना पूर्ण हो। Take care.